हेलो दोस्तो आज की इस वीडियो में चाहिए मैं आप सभी को ये बताने वाला हूँ कि आप अपने लेप टॉप में कोई भी एप या अप्लिकेशन को कैसे डाउनलोड कर सकते हैं कैसे इंस्टॉल कर सकते हैं तो इस वीडियो में चुब है आप सभी को इसी के बारे में पूरी जानकारी दूँगा चलिए बिना समय कवाए वीडियो को शुरू करते हैं सबसे पहले चुब है मैं आप सभी को बता देता हूं कि दो प्रकार हैं भईया दो प्रकार से आप अपने laptop में application इंस्टॉल कर पाएंगे एक तो ये है कि आप जो है किसी भी application के official website में जाईए और उस application की file को download करिए और download करने के बाद उस file को आप अपने laptop में install कर लीजिए ये पहला प्रकार हो गया जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं photo swap, यहाँ पे chrome browser, premium pro, obs ये जो application जो है मैंने अपने laptop में install किया है ये मैं जो है इनके official website में गया हूँ फिर वहाँ से जो है मैंने इन application को अपने laptop में install किया ठीक, दूसरा तरीका ये होता है जैसे हम अपने mobile में play store में जाकर कोई भी application install कर सकते हैं वैसे आप अपने laptop के play store जो की Microsoft store रहता है उसमें जाकर भी जाए आप application install कर पाएंगे लेकिन अधिकतर जो काम के application रहते हैं वो website में जाकर उप्लीकेशन के official website में जाकर उनकी file को download करके और उनको जो है इंस्टॉल करना रहता है, ठीक है, तो सबसे पहले वाले प्रकार के बारे में हम जान लेते हैं, कि मानके चलिए हमको किसी भी application के website में जाकर उस application को इंस्टॉल करना है, तो कैसे करेंगे, तो चलिए मैं Chrome Browser open कर लेता हूँ, यहां पे एक application है getpaint.net, यह application वही दिखाए दे रही है इस पर हमको कर देना एक लिक डोस्तों यहां पर यहाँ पर johin डूसरी जग़े आपको देखने को मिल जाएगा ठीक है तो को यहां पर डूलोड कर ना रहता है ठीक तो हमारा जो यह अप्लिकेशन का डाउलोड करने का ऑप्सन यहां पर दिखाए दे यहाँ पर click कर देता हूँ close पर कर देता हूँ click फिर उसके बाद जो हमको यहाँ पर click करना है यहाँ पर select कर लेता हूँ अब यहाँ पर जो हमको यहाँ पर click करना है तो यहाँ पर click कर देते हैं तो जैसे click करेंगे तो एक file जो है हमारे यहाँ पे laptop में download हो चुकी है यहाँ पे जहाँ आप देख सकते हैं तो इसको देखने के लिए जो हमको folder वाले option पे click कर देना है जैसे click करेंगे तो यहाँ पे जहाँ आप देख सकते हैं कि यह file जो है यहाँ पे हमारे laptop में जहाँ डाउनलोड हो चुकी है अब इस file को जो है हमको अपने laptop में install करना है जैसे इसको install करेंगे तो हमारा जो application है वो हमारे laptop में install हो जाएगगा Install कैसे करते है तो इस पर जो आप double click कर तीजे जैसे click करेंगे तो बड़े अराम से यो हमें यह ओपन हो जाता है फिर इसको बात हम झेलेक्ट करना रहता है तो इसका जो setup है, यहीं है यहीं पर डबर click कर देना है अब जैसे ही यहां पर click करेंगे न तो यहां पर झेल्ए आपको पूरा dark दिखाई दे रहा हूगा क्योंकि हमारा जो screen है वो record हो रहा है तो यहाँ पर जो मैं कैमरा चालू कर लेता हूँ और दिखा देता हूँ कि यहाँ पर आप से पूछेगा तो यहाँ पर आपको Simple Leas वाले ओप्शन पर कर देना है ठीक है जैसे क्लिक करेंगे तो यहाँ पर जो आप देख सकते हैं कि थोड़ी सा आपको समय लगेगा तो यहाँ पर हमारा अप्लिकेशन यहाँ पर दिखाई दे रहा है इस पर मैं क्लिक कर देता हूँ यहाँ पर Continue का ओप्शन दिखाई दे रहा है इस पर क्लिक कर देना है जैसे क्लिक करेंगे तो यहाँ पर जो इसकी फाइल जो बची हुई जो चीजे रहती है वह यहाँ पर डाउनलोड होती है किसी किसी अप्लिकेशन में यह प्रोसेस अलग प्रकार की रहती है ठीक है हर application में अलग-अलग यहां पर process आपको देखने को मिलेगा, ठीक, तो यहां पर कुछ ऐसा दिखाई दे रहा है, ध्यान रखिएगा आपका internet चालू होना चाहिए, और किसी-किसी application में internet की जरूरत भी नहीं रहती है, ठीक, फिर उसके बाद यहां पर पूछ रहा है, तो हम इस निक्स वाले option फ्क्रिक करना है, और फिर से यहां Switch apply option फ्क्रिक करना है, जयसे क्लिक करेंगे तो यह application हमारे laptop में install होना शुरू हो चुका है, और यहां पर इन्स्टाॉल हो चुका हुआ। finish का option दिखाई दे रहा है तो इस पे click कर देते हैं अब जैसे click करेंगे तो यह देख सकते हैं कि यह application जो है हमारे laptop पर download हो चुका है और यह download होने के बाद install भी हमने यहाँ पर कर लिया है और यहाँ पर यह automatic यहाँ पर open भी हो चुका है ठीक है तो यह भी है पहला तरीका हो गया अब हम बात करते हैं दूसरे तरीके के बारे में तो इन application को हम बंद कर देते हैं तो दूसरा तरीका भी है यह है कि आप लैप टॉप के Microsoft Store के application में जाकर जैसे हमारे mobile में Play Store रहता है वैसे लैप टॉप में Microsoft Store रहता है तो उस application में जाके आप एप को इंस्टॉल कर सकते हैं तो वह वाला application कैसे open करेंगे तो यहां पर start button है इस पर click करना पड़ेगा फिर all app का option दिखाई दे रहा हूँ इस पर click कर देना है नीचे के तरफ आपको आना पड़ेगा तो cursor में जो scroll wheel रहता है ठीक है उसका उप्योग करिएगा और नीचे के तरफ आपको चले आना है और यहां पर जो है M से आपको देखना है तो हमारा जो M है वो यहां पर दिखाई दे रहा है ठीक है M वाले box में यहां पर आना है और इसमें जो आपको खोजना है तो यहां पर देख सकते हैं Microsoft Store का application यहां पर दिखाई दे रहा है इस application का इस्तमाल कर पाएंगे तो मेरी ID पहले से बनी हुई है ठीक तो इसके बाद यहाँ पर आप देख सकते हैं कि जब यह open होता तो कुछ ऐसा दिखाई देता है अब अगर आप जिस application को install करना चाहते हैं तो उसका नाम आप यहाँ पर लिख के सर्च कर सकते हैं ठीक है या तो यहाँ पर app का option दिखाई दे रहा है से इस पर क्लिक कर दीजिए और यहाँ पर जब जितने भी application रहते हैं वो सभी application जो यहां पर दिखाई देना सुरू हो जाएंगे कुछ application जो फ्री रहते हैं और कुछ application जो है यहां पर paid रहते हैं जैसे कि यहां पर पैसा देना पड़ेगा यह वाले application को install करने के लिए ठीक है तो हम फ्री वाला application को भी एक download करके आपको दिखा देते हैं तो यहां पर see detail का option दिखाई देरा है इस पर click कर देता हूं यह एक application है paint वाला तो इसको select कर देता हूं अब इसको जो मैं install करना चाहता हूं तो यहां पर install का option दिखाई दे रहा है ठीक यहां पर get का भी option आपको देखने को मिल जाता है तो यहां पर simple आपको कर देना है click अब जैसे ही click करेंगे तो यह application आपके laptop में download होना चालू हो जाएगा और यहां पर internet की ज़रूरत रहती है तो आपका internet connect होना चाहिए आपके laptop में तो यहां पर यह application चले जाएए और इसका नाम आई से सुरूँ था तो हम आई वाले option पर चले जाते हैं यह देखिए आई पर यह वाला application है new यहां पर लिखा हुआ देखने को मिल रहा है तो इसी application को जो हमने अभी डाउनलोड किया था और इसको जो है आप इस पर क्लिक करके open भी कर सकते हैं सिंपल यहां पर क्लिक कर देना है तो यहां पर open होने में थोड़ी से समय लगेगा तो चलिए तो कुल मिलाकर इस तरीके से जो है आप अपने laptop में जो है कोई भी application जो है इंस्टॉल कर सकते हैं इस वीडियो में क्यों इतना ही था अगर आपको यह वीडियो पसंद आए तो लाइक करिएगा कोई भी मन में सवाल रहता है तो comment box में लिखकर हमसे पूछ सकते ह मिलते हैं इस वीडियो में तब तक के लिए शुक्रिया दोस्तो धन्नवाज जाएं